अप्रैल 1876 में लॉर्ड नॉर्थब्रुक के स्थान पर Lord Lytton को भारत के governor general के पद पर नियुक्त किया गया। उस समय Lord Lytton के समक्ष दो मुख्य कठिनाई थी और उन्हीं के कारण भारत में उसका शासन सफल नहीं हो सका। सर्वप्रथम governor general का पद ग्रहण करने के पहले लिटन को भारत की परिस्थितियों को समझने का अवसर प्राप्त नहीं हुआ और दूसरे, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री डिजरोली ने उसे रूसी प्रभाव को रोकने और अफ़गानिस्तान के प्रति विशेष नीति अपनाने का आदेश दिया था। इस प्रकार लिटन को एक विशेष नीति को कार्य रूप में परिणित करने के लिए भेजा गया था और उसकी असफलता का यही एक महत्वपूर्ण कारण था। Lord Lytton का शासनकाल आंतरिक एवं विदेशी क्षेत्रों में उपलब्धि के दृष्टिकोण से परिणाम रहित था। आंतरिक दृष्टि से उसने भारतीयों के प्रति जो नीति अपनाई, उससे भारतीयों में असंतोष उत्पन्न हुआ। यद्यपि उसने राष्ट्रीय भावना की प्रगति में सहायता पहुंचाई थी, विदेश नीति की दृष्टि से उसकी अफगान नीति पूर्णतः निरर्थक सिद्ध हुई। आइए जानते हैं Lord Lytton द्वारा अपनाई गई कुछ नीतियों के बारे में। Lord Lytton स्वतंत्रता व्यापार की नीति का समर्थक था। औद्योगिक क्रांति के कारण इंग्लैंड उस समय उद्योग और व्यापार के क्षेत्रों में संपूर्ण विश्व का नेतृत्व कर रहा था। स्वतंत्र व्यापार की नीति उसके हित में थी। भारत में इंग्लैंड को कच्चे माल की आवश्यकता होती थी और उसके बने हुए माल की अच्छा बाज़ार प्राप्त होता था। इसलिए भारत सरकार का स्वतंत्र व्यापार की नीति को अपनाना इंग्लैंड के उद्योग और व्यापार के हित में था। इंग्लैंड की व्यापारी भारत सरकार द्वारा लगाए गए विभिन्न आयात निर्यात करों का विरोध कर रहे थे। अंत में भारत सचिव के आदेश और अपनी सम्मति से लिटन ने स्वतंत्रता व्यापार की नीति को अपनाया और बानवे वस्तुओं पर आयात निर्यात कर समाप्त कर दिया गया। इस प्रकार Lord Lytton ने इंग्लैंड के हित की पूर्ति के लिए भारत के हित का बलिदान कर दिया। Lord Lytton ने आर्थिक सुधारों की ओर भी ध्यान दिया। उसने लॉर्ड मेयो की प्रांतों को आर्थिक अधिकार देने की नीति का अनुकरण किया। लॉर्ड मेयो ने प्रांतीय सरकारों को प्रोत्साहन देने के उद्देश्य से आर्थिक विकेंद्रीकरण की नीति अपनाई थी। लिटन ने इस नीति को आगे बढ़ाया और लगान, स्टाम्प, कानून, न्याय आदि विशेषों पर स्वेच्छा से व्यय करने का अधिकार दिया। इस व्यय की पूर्ति के लिए प्रांतों को करों का कुछ भाग दिया जाता था। देशी रियासतों के नरेशों से नमक बनाने का अधिकार छीनकर केंद्रीय सरकार को दिया गया और नमक के अवैध व्यापार को रोकने के उद्देश्य से संपूर्ण भारत में नमक पर समान कर लगाया गया। 1876 से 78 ईस्वी की अवधि में बम्बई, मद्रास, हैदराबाद, मैसूर, पंजाब और मध्य भारत के अधिकांश भाग भीषण अकाल के शिकार हुए। लाखों लोगों की जानें गई और अकाल पीड़ितों के लिए सरकार की ओर से पर्याप्त व्यवस्था नहीं की गई। 1878 ईस्वी में अकाल की व्यवस्था की जाँच के लिए रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में एक कमीशन की नियुक्ति की गई। कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में सिफारिश की, अकाल के अवसर पर समर्थ एवं स्वास्थ्य व्यक्तियों का काम दिया जाए, असमर्थ और असहाय लोगों को सहायता दी जाए, प्रत्येक प्रांत में एक स्थायी अकाल निधि की स्थापना की जाए तथा विभिन्न स्थानों पर रेलवे और नहरों की व्यवस्था की जाए जिससे अकाल की संभावना कम हो और अकाल की स्थिति में आसानी से सहायता पहुंचाई जा सके। अठारह से अठहत्तर ईस्वी में भारत में भीषण अकाल पड़ा और हज़ारों व्यक्तियों की मृत्यु हो गई। अन्न के अभाव में अबला वृद्ध वनिता तड़प तड़प कर दम तोड़ रहे थे और ऐसा प्रतीत हो रहा था कि शस्य श्यामला भूमि शमशान में परिणित हो जाएगी। अकाल की भयावह स्थिति के प्रति ब्रिटिश सरकार की उपेक्षापूर्ण नीति से भारतीयों के बीच असंतोष की आग प्रज्वलित हो रही थी। तभी Lord Lytton ने एक भव्य शाही दरबार का आयोजन किया, जिसमें महारानी विक्टोरिया को विधिवत भारत साम्राज्ञी घोषित किया गया।
दरबार समारोह के अवसर पर शान शौकत और प्रतिष्ठा की रक्षा के नाम पर अत्यधिक धन बर्बाद किया गया। एक तरफ़ दरबार समारोह और दूसरी तरफ़ भीषण अकाल से मृत्यु के भूख में प्रवेश कर रहे हज़ारों हज़ार भारतीयों के प्रति ब्रिटिश सरकार की उदासीन नीति ने भारतीयों के मन में क्षोभ का भाव पैदा कर दिया। कलकत्ता के एक पत्रकार ने दरबार समारोह की आलोचना करते हुए लिखा था कि जब रोम में आग लग रही थी, तब नीरो बांसुरी बजा रहा था। अंग्रेज़ों के अन्याय के विरुद्ध संघर्ष की प्रेरणा भारतीयों को दरबार समारोह से मिली। भारतीय समाचार पत्रों की आलोचना से क्षुब्ध होकर Lord Lytton ने अठारह ईस्वी में Vernacular Act पारित किया। इस अधिनियम के द्वारा समाचार पत्रों की स्वतंत्रता नष्ट कर दी गई। भारत में स्वाभाविक रूप से इसकी तीखी प्रतिक्रिया हुई और इससे रैगिंग एक्ट या गला काटने वाला कानून पुकारा जाने लगा। सारा देश आंदोलन की लहर में डूबने उतरने लगा। भारतीयों के बढ़ते हुए असंतोष को देखकर Lord Lytton ने प्रेस अधिनियम को रद्द कर दिया गया। पहली बार प्रबल जन आंदोलन के शक्तिशाली स्वरूप को देखकर ब्रिटिश सरकार को जनता की मांग के समक्ष झुकना पड़ा। भारतीयों की इस विजय ने राष्ट्रीय आंदोलन में उन्हें सक्रिय सहयोग के लिए प्रोत्साहित किया। Lord Lytton ने शस्त्र अधिनियम पारित किया, जिसके अनुसार सरकार की पूर्व अनुमति के बिना हथियार रखना, लेकर चलना और व्यापार करना अपराध घोषित किया गया। इस अधिनियम के अनुसार भारतीयों के पास हथियार होना अवैध माना जाने लगा। यूरोपीय एंग्लो इंडियन और कुछ सरकारी अधिकारियों पर यह नियम लागू नहीं किया गया। इसका एकमात्र उद्देश्य था बहुसंख्यक भारतीयों के सशस्त्र विद्रोह पर प्रतिबंध लगाना। Lord Lytton के समय सरकारी सेवाओं से संबंधित नीति में भी परिवर्तन हुआ। अठारह ईस्वी के चार्टर एक्ट की ग्यारहवीं धारा के अनुसार कंपनी सरकार ने घोषणा की कि किसी पद पर नियुक्ति का आधार योग्यता होगा और जन वर्ग जाति को कोई प्राथमिकता नहीं दी जाएगी। अठारह ईस्वी के आदेश पत्र के द्वारा सरकारी सेवा में उच्च पदों पर नियुक्ति के लिए लंदन में एक परीक्षा की व्यवस्था की गई। इस प्रकार सिद्धांत भारतीयों को उच्च सरकारी सेवा में स्थान पाने का अधिकार दिया गया था, किंतु अंग्रेज़ शासकों की पक्षपातपूर्ण नीति के कारण व्यवहार में यह संभव नहीं हो पाया। Lord Lytton की भारतीयों को इस सुविधा से वंचित करना चाहता था, इसलिए उसने भारतीयों के लिए एक पृथक सार्वजनिक सेवा की व्यवस्था की। प्रांतीय सरकारों के सिफारिश और भारत सचिव की स्वीकृति के पश्चात कुछ विशेष परिवारों के व्यक्तियों को इस सेवा में लिया जा सकता था। यद्यपि Lord Lytton की योजना आठ वर्षों के बाद समाप्त हो गई, फिर भी उसने भारतीयों को उच्च सेवाओं में प्रवेश करने से रोक दिया। उसने भारतीय लोक सेवा में प्रवेश पाने की आयु 21 वर्ष से घटाकर 19 वर्ष कर दी। इससे भारतीय नवयुवकों के लिए प्रतियोगिता परीक्षा में सम्मिलित होना और उसमें सफलता प्राप्त करना कठिन हो गया। Lord Lytton के उपयुक्त कार्यों का एकमात्र उद्देश्य भारतीयों को दबाकर अंग्रेज़ी साम्राज्य की सुरक्षा करना था। उसकी नीति से भारतीयों में तीव्र असंतोष उत्पन्न हुआ। भारतीयों की दृष्टि से Lord Lytton एक अत्यंत ही प्रतिक्रियावादी governor general था। 1880 ईस्वी में वह स्वदेश लौट गया। ये थी कुछ Lord Lytton द्वारा बनाई गई नीतियाँ। वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर करें।